2020 से ही प्रयास किया जा रहा है।
विधायक नहीं पटिए तोड़ लेंगे नीतीश जी का।
पार्टी तोड़ने का, विधायक तोड़ने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन अभी तक ना कोई पार्टी टूटा, ना कोई विधायक टूटा। अपने वो एनडीए में गए, बहुत बड़ी सपना लेके गए कि मांझी जी राज्यपाल बन जाएंगे, हम मंत्री बन जाएंगे। उनका जब सपना पूरा नहीं हुआ तो अब वो mahagathbandhan का पैरवी करने, कर रहे हैं।
नहीं, नीतीश जी के लिए भी थोड़ा चिंतित रहते हैं वो एकदम।
नीतीश जी तो मांझी जी को मुख्यमंत्री बना दिए, बोर्ड पे नाम लिखा गया कि अखिलेश बाबू के नेतृत्व में सारे एमपी, एमएलसी और एमएलए एकजुट।
कांग्रेस यहाँ लीड रोल में नहीं आना चाहती, आरजेडी को कभी जदयू को नेता मानते रहिए, उनके यहाँ नेता नहीं है लगता है, ऐसा लगता है।
नहीं नहीं, समय नहीं नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है। अभी गठबंधन का सर हमारा नेता तो आगे है ही है, प्रधानमंत्री के दावेदार है ही हैं।
तो अपना नेतवा को आप लोग आगे कीजिए ना उधर।
राहुल जी से अच्छा, राहुल जी से अच्छा कौन प्रधानमंत्री होगा?
नीतीश जी तो नीतीश जी को मानिए ना, बेचारा फिर रूस के उधर चल जाएंगे।
सकते हैं।
नीतीश जी को ऐलान कर दीजिएगा तो टिकेंगे ना, तो चल जाएंगे उन्हें।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है।
नमस्कार, देख रहे हैं Jhakas Bharat और मैं रविकांत। अभी हमारे साथ हैं कांग्रेस के विधायक नीतू सिंह। काफ़ी दमदार बोलती हैं और अभी जैसे बिहार की सियासत में चल रहा है कई सवाल, उसी के नियमित अभी हमसे उनसे सवाल रहेगा। जैसे संतोष कुमार सुमन ने कहा कि 10 दिनों में मुख्यमंत्री बन जाएंगे तेजस्वी यादव, इसको कैसे देखते हैं? मांझी जी के बेटे हैं, अभी अभी गए हैं एनडीए में।
उनको तो एनडीए का चिंता करना चाहिए, भाजपा के लोग को मुख्यमंत्री बनाना चाहिए। mahagathbandhan में तेजस्वी जी के मुख्यमंत्री बनाने वाले वो कौन होते हैं? किस हैसियत से वो मुख्यमंत्री बना रहे हैं? हम लोग mahagathbandhan एकजुट हैं और 2025 तक nitish kumar इस बिहार के मुख्यमंत्री हैं और रहेंगे, और आगे क्या होगा वो 25 के बाद पता चलेगा।
पर उसे बोल रहे हैं मांझी जी कि अभी हम आए हैं, बाद में नीतीश जी आएंगे इधर एनडीए में।
वो तो ऐसे ही बोलते रहते हैं। अपने वो एनडीए में गए, बहुत बड़ी सपना लेके गए कि मांझी जी राज्यपाल बन जाएंगे, हम मंत्री बन जाएंगे। उनका जब सपना पूरा नहीं हुआ तो अब वो mahagathbandhan का पैरवी करने, कर रहे हैं। mahagathbandhan के पैरवी करने वाले वो कौन होते हैं? तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री mahagathbandhan के विधायक बनाएंगे। mahagathbandhan से वो तो हट गए हैं, वो तो भाजपा में अब चले गए हैं, तो भाजपा के भविष्य के बारे में वो सोचे।
नहीं, नीतीश जी के लिए भी थोड़ा चिंतित रहते हैं वो एकदम।
नीतीश जी तो मांझी जी को मुख्यमंत्री बना दिए, बोर्ड पे नाम लिखा गया कि जीतनराम मांझी बिहार के मुख्यमंत्री 9 महीना ही रहे। तो जब जीतनराम मांझी nitish kumar का नहीं हुए तो वो जनता का क्या होंगे?
तो उनको वो उनका आरोप ये था कि वो लोग बोल रहे हैं कि हमारी पटिए इधर कर लीजिए, विलय कर लीजिए। नीतीश जी तानाशाही कर रहे थे।
ऐसी कोई बात नहीं है। बिना किसी के मन से और बिना किसी विचार करके ही पार्टी का विलय किया जाता है, ज़बरदस्ती ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा, अभी नीतीश जी जैसे वन टू वन मिल रहे हैं अपने विधायकों से, कहा ही जा रहा है कि उनका विधायक सांसद सब इधर उधर चले जाएंगे।
ऐसी कुछ बात नहीं है। हमको भी क्षेत्र में कोई समस्या होता है तो मैं खुद मुख्यमंत्री से समय लेके अपने क्षेत्र की समस्या का बात करती हूँ और समय देते हैं, सब विधायक लोग का सुनते हैं। अभी ट्रांसफ़र पोस्टिंग हुआ है तो कहीं कहीं कुछ गड़बड़ी हुई है, इसीलिए विधायक लोग को बुला के और क्षेत्र का समस्या के बारे में पूछे हैं, एमपी लोग से बुला के और यही बोले हैं कि आप लोग अपना चुनाव का तैयारी कीजिए। यही तो बात हुई है और तो कुछ विशेष बात नहीं है।
अच्छा, राहुल राहुल Rahul Gandhi यहाँ आए थे, उसको कैसे देखते हैं उनके इस दौरे को? कांग्रेस में क्या फिर से कांग्रेस यहाँ फिर से लीड रोल में आएगी?
राहुल एकदम आएगी। कांग्रेस पार्टी जो है वो समुंदर है, हर पार्टी का समय अच्छा और खराब होता है।
जी।
भाजपा वाले लोग भी दो सदस्य से, दो सांसद से आज 303 पर हैं। उसी तरह कांग्रेस का समय खराब थोड़ा चल रहा है, लेकिन कर्नाटका चुनाव से जो हम लोग को रिजल्ट मिली उसमें कांग्रेसी हम लोग को नया जोश मिला है और पांच स्टेट में और चुनाव होने वाला है। वहाँ भी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष के नेतृत्व में हम लोग चुनाव लड़ेंगे और मजबूती से हर जगह कांग्रेस की सरकार बनता हुआ दिख रही है।
पर अभी दो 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 दिनों पहले जैसे ही mahagathbandhan जो यहाँ पर बैठक हुआ था अपोजिशन पार्टी मीटिंग, तो एक पार्टी वहाँ महाराष्ट्र में देखे कि उसको बीजेपी की तरफ चली गई, बोली ये लोग जीते उतेंगे नहीं, हम इधर भाजपा ही।
भाजपा तो हर जगह तोड़ने का काम कर रही है, महाराष्ट्र में तोड़ी है, लेकिन बिहार जो है ये ज्ञान की भूमि है, यहाँ पर बौद्ध और महावीर का धरती है। यहाँ के विधायक को तोड़ने का 2020 से ही प्रयास किया जा रहा है।
विधायक नहीं पटिए तोड़ लेंगे नीतीश जी का।
पार्टी तोड़ने का, विधायक तोड़ने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन अभी तक ना कोई पार्टी टूटा ना कोई विधायक टूटा। और खासकर हमारे पार्टी के बारे में हमेशा रिमर उड़ाया जाता है कि कांग्रेस टूट रही है, कांग्रेस टूट रही है। लेकिन जो विरोधी हैं उनसे मैं पूछना चाहती हूँ कि कांग्रेस कभी नहीं टूटेगी। अखिलेश बाबू के नेतृत्व में हम लोग सारे एमपी, एमएलसी और एमएलए एकजुट हैं और हमारे जो अध्यक्ष हैं बहुत मजबूत अध्यक्ष बने हैं, उनके नेतृत्व में हमारी पार्टी बहुत आगे बढ़ेगी।
अखिलेश सिंह से उम्मीदें हैं कांग्रेस को?
बहुत उम्मीद है, बहुत उम्मीद है। पहली बार ऐसा कोई अध्यक्ष बना है कि आज जो कार्यक्रम हुआ तेईस तारीख को और सदाकत आश्रम में हमारे अध्यक्ष जी के नेतृत्व में जो कार्यक्रम हुआ उसका बड़ाई राहुल गांधी भी कर रहे हैं। अपने आंखों से देखे कि क्या आज भी कांग्रेस पार्टी लोगों के दिल में है।
जी।
लोग चाहता है कि कांग्रेस पार्टी आगे बढ़े, कांग्रेस की सरकार बने।
हमारा जनता थोड़ा सा स्लो हो गया है, मेरा कार्यकर्ता स्लो हो गया है। अब हम लोग, हमारा कार्यकर्ता भटक गया है, कांग्रेस का कार्यकर्ता भाजपा के तरफ चला गया, कुछ उम्मीद लेके।
अच्छा, कांग्रेस यहाँ लीड रोल में नहीं आना चाहती, आरजेडी को कभी जदयू को नेता मानते रहिए, उनके यहाँ नेता नहीं है लगता है, ऐसा लगता है।
नहीं नहीं, समय नहीं नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है। अभी गठबंधन का सर, हमारा नेता तो आगे है ही है, प्रधानमंत्री के दावेदार है ही हैं।
तो अपना नेतवा को आप लोग आगे कीजिए ना उधर,
राहुल जी से अच्छा, राहुल जी से अच्छा कौन प्रधानमंत्री होगा?
नीतीश जी। तो नीतीश जी को मानिए ना, बेचारा फिर रूस के उधर चल जाएंगे।
नीतीश जी जो हैं, पहले भी गैर कांग्रेसी सरकार बनी है जिसका समर्थन कांग्रेस पार्टी की है।
जी,
अगर 2024 में ऐसा परिस्थिति आएगा तो कांग्रेस के बड़े नेता नीतीश जी पर भी सोच सकते हैं, समर्थन दे सकते हैं।
तब नीतीश जी टिकेंगे, नीतीश जी को ऐलान कर दीजिएगा तो टिकेंगे ना, तो चल जाएंगे उन्हें
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। नीतीश जी, हम लोग को गर्व है कि हमारे राज्य के मुख्यमंत्री सत्रह विरोधी दल को एक जगह बैठा दिए और इतना बड़ा मीटिंग कर दिए। यही मीटिंग जो हुआ सफल हुआ, उसी लिए तो इतना भाजपा बेचैनी में है।
ना। तो जदयू वाला उधर कुछ कुछ बोलते रहते हैं, भाजपा वाली तो बोल रही है कि जदयू को, नीतीश जी को बेचारा को नेता घोषित करना था, नेता नहीं घोषित किया, अब नीतीश जी बेचारा बन गए हैं।
जदयू को तो, जदयू को तोड़ने का प्रयास उपेंद्र कुशवाहा किए, एक विधायक नहीं टूटा। आरसीपी सिंह भी तोड़ने का बहुत कोशिश किए, आज छः महीने उन छः महीना उन पार्टी से निकले हुए भी हो गया, एक विधायक और एमपी को तो, तोड़ नहीं पाए। ये सारा रीमर है। कुछ दिनों में जदयू और बढ़ेगी, कहीं हमें जदयू में मत चला जाए, ये भी आपको न्यूज मिलेगा।
अच्छा, ये ये जो प्रधानमंत्री का जो बात चलता है, राहुल गांधी में कितना उम्मीद देखते हैं आप लोग?
राहुल गांधी में बहुत सारा उम्मीद है। आज देश की जो स्थिति है, उस स्थिति में राहुल गांधी ऐसा अकेला नेता है जो मणिपुर हिंसा में प्रधानमंत्री को जाने का हिम्मत नहीं हुआ, मणिपुर खुद गए। आज भारत जोड़ो यात्रा में इतना घूम के हर जगह लोगों का हाल चाल लिए, वो एकलौता राहुल गांधी ही कर सकते हैं, दूसरे किसी नेता में दम नहीं।
अब जाग गए हैं राहुल गांधी।
एकदम जग गए हैं, पहले से और ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं।
चलिए, तो बार बार कंट्रोवर्सी होता है कि नीतीश जी की राहुल गांधी प्रधानमंत्री ला,
अरे वो तो दो हज़ार चौबीस में हम लोग चुन लेंगे कि राहुल जी बनेंगे कि नीतीश जी बनेंगे, वो तो समय के हिसाब से समझौता हो जाए।
सब कह रहा है तीन सौ सीट मोदी जी का आएगा।
अब वो तो 2024 में ही पता चलेगा कि 300 सीट आ रहा है कि 600 सीट आ रहा है।
चलिए, लोकसभा का चुनाव है, नवादा अभी हिसुआ से विधायक। अच्छा, लोकसभा लोकसभा लड़िएगा का मैम?
पार्टी अगर टिकट देगा, पार्टी का फैसला होगा तो राम किसको नहीं भाता है।
हम्म। तो मांगिएगा तब ना मिलेगा।
वो शर्तें हमारे नेता हैं, वो खुद समझदार हैं और जो भी
हम्म। मतलब नवादा से लड़ने का मन है, बड़ी मनी आदमी वहां तैयार है तो।
वहाँ भूमिहार वर्सेज भूमिहार का लड़ाई है, हम वहाँ का एमएलए हैं तो क्यों नहीं लड़ सकते हैं? अगर पार्टी देगी टिकट तो लड़ेंगे और जीत के दिखाएंगे।
हम्म। पहले राजद जदयू से सीटवा बचेगा था ना, मेन समस्या है ना कि आप लोग को सीटवे कम मिलेगा इधर।
राजद से भी हम लोग को बढ़िया रिलेशन है, राजद भी सीट छोड़ेगा, कांग्रेस को देगा तो लड़ेंगे।
लड़ेंगे। चलिए, तो ये बात हुई, अभी बात कर रहे थे हिसुआ विधायक नीतू सिंह जी से, बाकी और भी बातें करते रहेंगे, अभी के लिए इतना ही रहने देते हैं। मेरा नाम रविकांत हुआ, आप बने रहिए Jhakas Bharat के साथ। धन्यवाद।